क्या उत्तर पूर्व का मुख्य द्वार वास्तु के अनुसार शुभ होता है? वास्तु के संबंध में वर्तमान में प्रचलित धारणाओं में से यह भी एक मिथ्या धारणा ही है कि उत्तर पूर्व का मुख्य द्वार वास्तु के अनुसार शुभ होता है। तो सच क्या है? जैसा कि पूर्व में एक वीडियो में यह बता चुका हूँ कि वास्तु करते समय हम पूरे घर को सोलह दिशाओं में विभाजित करते हैं। उत्तर पूर्व या North East दिशा उत्तर और पूर्व के मध्य में होती है, परंतु जब हम द्वार की स्थिति का विश्लेषण करते हैं तो इन सोलह दिशाओं के पुनः दो दो विभाग करते हैं। इस प्रकार हमें कुल थर्टी टू divisions प्राप्त होते हैं। इनमें से दो विभाग अर्थात divisions उत्तर पूर्व दिशा में होते हैं। उत्तर पूर्व दिशा के दो विभाग अर्थात divisions में से जो भाग उत्तर की तरफ होता है, यदि उस भाग में मुख्य द्वार होता है तो वह शुभ परिणाम देने वाला होता है। परंतु यदि मुख्य द्वार पूर्व की तरफ वाले भाग या division में स्थित होता है तो वह निवासियों के जीवन में अनेकों समस्याओं का कारण बन जाता है। वास्तु परामर्श या कंसल्टेंसी के लिए विजिट करते समय अनेक घरों और फैक्ट्रीज़ में यह देखा है कि जब से यह द्वार खोला गया तब से निवासी अनेक तरह की दुर्घटनाओं या एक्सीडेंट्स से परेशान हैं। इस द्वार के होने पर अनेकों बार भवन में आग लगने की समस्याएं भी सामने आती हैं। इसके अतिरिक्त यह द्वार अनएक्सपेक्टेड लॉसेज अर्थात अप्रत्याशित नुकसान का कारण भी बनता है। यदि आप या आपके कोई परिचित इस तरह की समस्याओं का सामना कर रहे हैं तो आप मुझसे संपर्क कर अपनी समस्याओं का समाधान प्राप्त कर सकते हैं। मेरा कॉन्टैक्ट नंबर आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा।